अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बाज़ार से बेहतर सुपर डिलीशियस एकदम लजीज टेस्टी चटपटी सी Crispy Honey Chicken बहुत ही ज़बरदस्त घर पर बनती है। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ऐसी नई नई और बेहतरीन recipe के लिए, और recipe अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है आधा किलो चिकन बोनलेस, चर्बी निकाल ली है मैंने, थाई पोर्शन लिया है और मीडियम पीस की है। आप चाहें तो छोटे छोटे पीस कर सकते हैं या फिर स्ट्रिप्स भी कर सकते हैं। मैंने थोड़े ऐसे स्क्वायर शेप में काटे हैं। अब धो ली है, नितार ली है, 10-15 मिनट के लिए छन्नी के ऊपर साइड पर रख दिया था। अब इसको बाउल में डाल दीजिए। आप चाहें तो ब्रेस्ट पोर्शन भी ले सकते हैं। अब इसमें डाल दीजिए आधा छोटा चाय का चम्मच नमक या नमक स्वाद अनुसार, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच विनेगर, एक छोटा चाय का चम्मच लाइट सोया सॉस, एक छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक अंडा फोड़कर डाल दीजिए और तीन टेबलस्पून भरकर कॉर्नस्टार्च यानी कि कॉर्नफ्लावर डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर कर मैरिनेट करने ढककर फ्रिज में आधे एक घंटे के लिए रहने दीजिए, या अच्छा क्लाइमेट हो और सूटेबल हो तो आप बाहर भी ढक कर रख सकते हैं। मैं फ्रिज में रख रही हूँ। ये recipe आधा किलो के हिसाब से, लेकिन अगर आप पाव किलो जितना बनाना चाहते हो एक छोटा सा पोर्शन, तो आप सारी चीज़ को डबल कीजिएगा। अंडे को आप क्या कीजिएगा कि आधा डालें, आधा तो पॉसिबल नहीं है, तो सिर्फ वाइट पोर्शन डालें और योक निकाल दीजिएगा। चलिए एक डेढ़ घंटा हो चुका है, तेल डाल दीजिए कढ़ाई के अंदर, अच्छा गरम कर लीजिए फास्ट आंच पर। अच्छा गरम हो जाए तो मीडियम आंच कर कर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर हमारे जो चिकन के पीसेस है सबसे पहले तो वेल कोट कीजिएगा, फिर से उलट पलट करते हुए जो भी मैरिनेशन के अंदर से अच्छे वेल कोट करके हमारी जो गर्मा गर्म तेल है इसमें डालते जाएं। एक साथ बहुत ज़्यादा क्राउडेड ना कर दें, एक दूसरे को चिटकाएं भी ना कि बहुत ज़्यादा हो जाए तो एक दूसरे में चिटक जाए, ऐसा भी मत कीजिए। खुले खुले लगे बस उतने ही डालिए जितनी आपकी कढ़ाई हो। मैं दो बैचेस में बना रही हूँ, आप भी दो बैचेस में या तीन बैचेस में बना सकते हैं। एक मिनट तक ऐसे ही रहने दीजिए, एक मिनट हो जाए तो उलट पलट कर दीजिए। अच्छा, तकरीबन आपने उलट पलट करते हुए छः सात मिनट तक पकाना है। बीच में मैंने क्या किया था, दो मिनट तक है ना मैंने मीडियम से हल्का स्लो कर लिया था, नहीं तो क्या होता है ना ऊपर का जल जाता है, अंदर का जो हमारा पकाने की है, अंदर की चिकन भी पकनी चाहिए ना, तो हल्का सा वो अंदर की चिकन भी पक गई और मैंने एक दो मिनट उसे मीडियम से हल्का स्लो कर दिया था। फिर फिर से लास्ट का एक मिनट मैंने प्रॉपरली मीडियम आंच कर दिया था, तो हल्की सी एक कवरिंग क्रिस्पी आ गए। चलिए इन्हें निकाल कर नितार कर साइड पर रख दीजिए, टिश्यू पेपर पर मत डालिएगा और इसी तरीके से बैचेस में फ्राई कर लीजिए मीडियम आंच पर। तो चलिए एकदम परफेक्ट बन चुके हैं। लास्ट का एक मिनट मैंने थोड़ा सा क्रिस्पी करने के लिए मीडियम आंच रख दिया था और बीच में मैंने जैसे कहा एक दो मिनट मैंने हल्का सा मीडियम से लो किया था, मीडियम से कम कर दिया था थोड़ा। तो चलिए इन्हें निकाल लिया मैंने और बहुत ही अच्छे से बढ़िया से बने कि अंदर से भी पक चुके हैं और बाहर से भी एकदम क्रिस्पी, ये आप देख सकते हैं। और ऐसे ही खा सकते हैं आप चटनी वगैरह के साथ। देखिए मैं आपको एक तोड़कर भी दिखा देती हूँ, इनफैक्ट मैं खा ही रही हूँ, सोच रही हूँ खा ही लूँ। <laughs> तो ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही बढ़िया है। तो चलिए अब हम इसकी थोड़ी सी ग्रेवी बना लेते हैं। सबसे पहले तो पूरा तेल निकाल लीजिए कढ़ाई का और फिर वही तेल जो जिसमें हमने फ्राई किया है वो दो बड़े चम्मच डाल दीजिए। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। अब इसमें मैं डाल देती हूँ एक चम्मच भरकर लहसुन और एक चम्मच भरकर अदरक। इन्हें डालकर मीडियम आंच पर बार बार चलाते हुए आधे एक मिनट तक फ्राई कर लीजिए। जब अच्छे से फ्राई हो जाए, एक छोटा चाय का चम्मच अब इसमें डाल दीजिए सोया सॉस लाइट वाला, चूल्हा स्लो आंच कर दीजिए। एक छोटा चाय का चम्मच विनेगर, आधा छोटा चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स भी डाल दीजिए। दो टेबलस्पून भरकर शहद यानी कि हनी और एक टेबलस्पून टमाटर सॉस भी डाल दीजिए इसके साथ साथ। दो टेबलस्पून चिली सॉस भी डाल दीजिए। अच्छा, मेरा वाला नॉर्मल चिली सॉस नहीं है, गार्लिक चिली सॉस है, आप सादा वाला भी डाल सकते हैं। मिक्स कर लीजिए। नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार, बट मैं वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच डाल रही हूँ और वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर डालकर मिक्स कर लीजिए। मैं स्लो पर ही रखी हूँ और इसमें हल्का उबाल आ जाने दीजिए। जब इस तरीके से उबाल आ जाए तो वन फोर्थ कप जितना पानी, सादा नॉर्मल जो पानी पीने का आता है वो डाल दीजिए। चूल्हे को कर दीजिए हल्का सा मीडियम आंच कर दीजिए। अब यहाँ पर ना मुझे थोड़ा सा सॉस कम लग रहा है स्पाइस वाला, तो मैं एक छोटा चाय का चम्मच डाल रही हूँ गार्लिक चिली सॉस, पर आपने नहीं डालना है तो स्किप कर सकते हैं। ये देखिए अच्छा उसमें उबाल आ जाने दीजिए मीडियम आंच पर, अच्छा उबाल आ जाए तो हमारे जो चिकन पीसेस है जो साइड पर रखे हैं इस तरीके से टॉस करते जाएं और अच्छा थिक हो जाए हमारा ग्रेवी और आपको लगे कि हाँ, तेल छूटने लगा है, बस वहां तक ही एक मिनट या दो मिनट तक इसे टॉस कर लीजिए और चूल्हे को कर दीजिए बंद और इसे गर्मा गर्म हमारी जो सर्विंग डिश है उसमें निकाल लीजिए। ये बन गया हमारा बढ़िया सा लजीज क्रिस्पी हनी चिकन, बहुत ही लज्जतदार और टेस्टी है। अच्छा, वैसे मैंने कुछ ऐसे ही स्टार्टर्स की recipe बढ़िया बढ़िया सी मेरे चैनल पर अपलोड की है। लिंक यानी कि प्लेलिस्ट का पूरा लिंक मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। अच्छा, जब आप प्लेट में निकाल लें इस तरीके से, थोड़े से सेसमे सीड्स यानी कि सफ़ेद तिल जो आता है इस तरीके से स्प्रिंकल कर दीजिए और थोड़े से ये भी डाल दीजिए स्प्रिंग ऑनियंस की, हरी प्याज की पत्ती की जो एक थोड़ी सी हरी प्याज की पत्ती डाल दीजिए और थोड़े से चिली फ्लेक्स ऊपर से स्प्रिंकल करके इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए।
स्पाइस अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा ये वाली recipe के अंदर। तो है ना मज़ेदार recipe आज की। अगर ये recipe बनाए तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। Recipe अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो की लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार recipe के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।